हाई फ्रेंड्स में हूँ अमीत और आप देख रहे हैं आमी साथ यूटीप चैनल और आज हम बात करने वाले कि आप कैसे अपने आधरकार्ट में कौन सा मुबाइल नमल लिंक है वो पता कर सकते हो तो इस वीडियो में हाँ उस पॉसेस्ट को आपको कड़के दिखाने वाले आपको सिंप्ली इधर सार्च करना है UIDI करके जो है अंधर का ओपिसल वेबसाइट UIDI सार्च करते हैं आप देख सकते हो कि बहुत सरा ओप्सन आ चुका है इसमें से देखिए सबसे पहले वाला जो ओप्सन है UIDI.gov.in इस लिंक पे आपको सिंप्ली क्लिक कर देना है अग आपको इदर से चूर्स कर लेना है चूस करने के बाद देखिए अधर का जो ओफिसल वेबसाइट है उसमें हम एंडर कर चुके हैं इंटर करने के बाद कैसे आप पता कर सकते हो कि आपका आधर करने के लिए आपको देखिए kommtopda में बहुत सरा ओप्सन है इसमें से आपको आपको सिंपली माई आधर पर क्लिक करना है माई आधर पर क्लिक करने के बाद देखे इदर एक option है चेक आधर स्टाटस इस option पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है जब भी आप इस option पर क्लिक करोगे तो आपके समने एक निया टैब ओपन हो जाएगा इसमें आपको सिंपली न आधहर नमबर है वो मांगा जाएगा आपको इस 12 डिजित आध नमबर को एधर under कर देता हूं और हम्हानी नमबर इंट्र करने के बाद देखे मैं नीचे के तरफ एक क्याप्यचर और इस और नीचे के तरफ दिखे एक प्रोसेट करके option है, इस option पर आपको simply click कर देना है, जब भी आप इस option पर click करोगे तो आप देख सकते हो कि इधर आपका आधार number दिखाएगा, जो already exist दिखाएगा है, and other verification complete, and जो मेरा age है 20-30 के अंदर है, मेरा gender, मेरा state, and मेरा mobile number के last 3 digit इधर show कर अगर आपका family का किसी का भी number इधर link होगा, तो आपको simply family का जो भी number है, उसको check करना है, कि last 3 digit कहां से मिल रहा है, तो उसी number से आपका आधार card link होगा, तो ऐसी simple तरिकों से आप अपना आधार card के साथ, जो भी mobile number link है, उसको पता कर सकते हो, तो वीडियो अचला है, तो like कर देना, चैनल को subscribe कर देना, और ऐसे ही बहुत सर्फ वीडियो के notification पाने के लिए, हमारा चैनल का जो notification bell है, उसको on कर देना, अगर आपके मन में कोई भी प्रस्ट न हो, तो आप हमारा comment section में आके पूछ सकते हो, मिलते अगले वीडियो में, ज झाले वीडियो